हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल ab padhega india में। आज जो हमारा current affairs का सीरीज है उस सीरीज में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जून का तीसरा वीडियो, जिस वीडियो में हम कवर करेंगे 16 से लेकर 22 जून तक के सारे current affairs को कवर करवा दिया जाएगा। इससे अगला जो वीडियो होगा जो जिसमें जो कि 30 जून को आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा, जिसमें कि 22 जून से लेकर 30 जून तक के सारे current affairs का संग्रह मिल जाएगा आपको। ये वीडियो आपके exam पॉइंट से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें उन्हीं क्वेश्चंस को जगह दिया गया है जो आगे आने वाले exam में पूछे जाने की संभावना काफ़ी है। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक चीज़ बोलता हूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे यूजफुल कंटेंट वाले वीडियो आपको हमेशा मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है international day of family remittance कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 16 जून को मनाया जाता है ये। और इस बार का जो थीम था वो है building resilience in the times of crisis. क्या थीम है? Building resilience in the times of crisis. अगला क्वेश्चन है, जून 2020 में किसे क्वालिटी एनजेड क्यूलिनरी कप 2020 से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी शेफ अंगद सिंह राणा को। देखिए यह जो कप है यह न्यूजीलैंड की भारत में आयोजित होने वाली पहली वर्चुअल शेफ प्रतियोगिता थी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, जून 2020 में किस बैंक ने अपने सैलरी खाता धारकों के लिए इंस्टा फ्लैक्सी कैश नामक ओवरड्राफ्ट की सुविधा शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी आईसीआईसी बैंक। आईसीआईसी बैंक की अगर बात करते हैं तो आईसीआईसी बैंक का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है उन्नीस सौ चौरानवे में, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और तत्कालीन जो इसको एमडी और सीईओ हैं उनका नाम है संदीप बख्शी। क्या नाम है? संदीप बख्शी। क्लियर है? और ये जो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है, इस ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी के तहत आपकी जितनी भी सैलरी होगी उसके 3 गुना तक आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी या क्रेडिट फैसिलिटी बैंक आपको प्रदान करेगी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, जून 2020 में किस देश में हनुमान जी की 25 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है? तो इसका जो सही आंसर है वो है अमेरिका, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगर हम बात अमेरिका की कर लेते हैं तो ये अमेरिका में अभी तक की हिंदू भगवान की प्रतिमा में सबसे बड़ी हिंदू प्रतिमा है। ठीक है, इसका जो निर्माण है आप देख सकते हैं, ये इसका जो निर्माण है वो काले ग्रेनाइट से किया गया है और इसका जो वजन है वो लगभग 30,000 किलोग्राम के बराबर है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा जून 2020 में multi location claim settlement facility शुरू की गई है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी ईपीएफओ। अगर हम ईपीएफओ की बात करते हैं तो ईपीएफओ का जो फुल फॉर्म है वो है एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, और इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 4 मार्च उन्नीस सौ बावन को। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में।
क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, defence institute for advance technology द्वारा हर्बल तत्वों का उपयोग द्वारा करके बनाए गए कपास के मास्क को क्या नाम दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी पवित्र पति। ठीक है, अगर हम defence institute for advance technology की बात करते हैं तो ये पुणे में है। ठीक है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी और इसके जो चांसलर हैं वो है राजनाथ सिंह, यानी कि जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर होते हैं। अगला क्वेश्चन है, माधवराव पाटिल का निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी राजनीति से संबंधित है। क्यों राजनीति से संबंधित है? वो उन्नीस सौ अंठानवे में नासिक से, ठीक है, जो कि महाराष्ट्र में है, नासिक से वो लोकसभा चुनाव जीते थे। ठीक है, साथ ही साथ माधवराव पाटिल से एक और चीज भी याद रखिएगा कि इन्होंने जनलक्ष्मी, जनलक्ष्मी सहकारी बैंक के संस्थापक भी यही थे। ठीक है, जनलक्ष्मी सहकारी बैंक के संस्थापक भी यही थे। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अमेरिकी सैन्य अकादमी से ग्रेजुएट होने वाली पहली सिख बन गई हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A Anmol Narang. आप तस्वीर में देख सकते हैं ये अनमोल नारंग का। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य मनरेगा के तहत सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला राज्य बन गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B Uttar Pradesh. अगर हम बात मनरेगा की करते हैं तो मनरेगा का फुल फॉर्म होता है Mahatma Gandhi national rural development guarantee act, national rural development guarantee act. ठीक है, अगर हम यूपी की बात कर लेते हैं तो यूपी के सीएम का नाम है योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल का नाम है आनंदीबेन पटेल। यहाँ लोकसभा में 80 सीट है और विधानसभा में 404 सीट है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसने Prince Albert second of Monaco foundation पुरस्कार 2020 जीता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी के द्वारा ये जीता गया है। डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी है कहाँ का? नाम से ही क्लियर हो रहा है कि ये हैदराबाद का है। ठीक है, और इसको फाउंडेशन इसका उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। और यह जो सम्मान है यह सम्मान 2020 के लिए पृथ्वी पर प्राकृतिक सम्मान के लिए सबसे अधिक प्रशस्त सम्मान है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस आयोग ने नीरा एवं ताड़गुंड के उत्पादन के लिए एक अनूठी परियोजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी खादी एवं ग्राम उद्योग ने। ठीक है, खादी और विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसका गठन उन्नीस सौ छप्पन में किया गया है और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और अभी जो तत्काल इसके अध्यक्ष हैं उनका नाम है विनय सक्सेना। क्लियर है? चलिए, और ये जो योजना है इस योजना का उद्देश्य क्या है कि सॉफ्ट ड्रिंक के जगह पे नीरा का बढ़ावा देना है। और इससे होगा क्या कि जो जनजातियों तथा पारंपरिक पासी हैं उनके लिए स्वरोजगार का सृजन हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा, कोविड उन्नीस के कारण लेफ्टिनेंट जनरल राजमोहन बोहरा का निधन हो गया है, यह किस सम्मान से सम्मानित थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी महावीर चक्र से सम्मानित है। अगर हम महावीर चक्र की बात करते हैं तो महावीर चक्र जो है वो भारत का दूसरा सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सिडबी के नए निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी देवेंद्र कुमार सिंह। अगर हम सिडबी की बात करते हैं तो सिडबी का फुल फॉर्म है small industries development bank of India, जिसका गठन 1990 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है और तत्कालीन जो इसको सीईओ हैं उनका नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, मकड़ी की एक नई प्रजाति का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ग्रेटा थनबर्ग। ग्रेटा थनबर्ग के नाम से आप लोग भलीभांति परिचित होंगे, ये स्वीडन की हैं और इनको 2020 के नोबेल शांति पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसने corporate insolvency resolution and liquidation की सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी आईबीबीआई के द्वारा ये किया गया है। आईबीबीआई की अगर हम बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है insolvency and bankruptcy board of India, जिसको क्या अगर हम हिंदी में बोलते हैं भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड, जिसका गठन 2016 में किया गया है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है एम एस साहू। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में रज पर्व यानी राजा पर्व मनाया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा में यह पर्व मनाया जाता है। यह जो पर्व होता है ये तीन दिनों तक चलता है और ये किस लिए मनाया जाता है? मानसून की शुरुआत के उपलक्ष्य में मनाया जाता है और इसमें धरती माता की पूजा की जाती है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने ऑपरेशन डेजर्ट चेंज शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, राजस्थान। ये जो ऑपरेशन डेजर्ट चेंज है यह एक एंटी जासूसी ऑपरेशन है। अगर हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम है अशोक गहलोत, यहाँ के राज्यपाल का नाम है कलराज मिश्रा। और यहाँ से एक और चीज याद रखिएगा कि जो भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है थार रेगिस्तान, वो भी राजस्थान में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में नदी में डूबा हुआ 500 साल पुराना एक प्राचीन मंदिर मिला है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा। अगर हम उड़ीसा की बात करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, यहाँ के गवर्नर का नाम है गणेशी लाल। उड़ीसा से याद रखिएगा यहाँ लोकसभा में 21 सीट है, विधानसभा में एक सीट है। लोक उड़ीसा से और दो एक चीज याद रखिएगा, यहाँ हीराकुंड बांध है जो कि भारत का सबसे लंबा बांध है, महानदी पर स्थित है। एक और चीज याद रखिएगा कि यहाँ चिल्का झील है जो कि भारत की सबसे बड़ी खड़े पानी की झील है।
अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक यानी वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 43। अगर हम इसमें पहले नंबर की बात करते हैं तो पहले नंबर पर रहा है सिंगापुर। इसको जारी कौन करता है? इसको जारी करता है आईएमडी, मतलब इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट डेवलपमेंट। ठीक है, देखिए कोई भी रैंकिंग से आपको तीन चीज याद रखना होता है, पहले पोजीशन पे कौन है, उसका जारीकर्ता कौन है और भारत का उसमें कौन सा स्थान है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश चौथे एशियाई युवा पैरा गेम्स 2021 की मेजबानी करेगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी बहरीन करेगा। ठीक है, बहरीन की अगर हम कैपिटल की बात करते हैं तो बहरीन का कैपिटल है मनामा और यहाँ का जो करेंसी है वो है बहरीन दिनार। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई लोकपाल जस्टिस डीके जैन का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी एक साल के लिए इनका जो टेन्योर है वो बढ़ा दिया गया है। अगर हम बात बीसीसीआई की कर लेते हैं तो बीसीसीआई का मतलब है board of control for cricket in India. इसका गठन 1928 में हुआ है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके अभी तत्कालीन अध्यक्ष सौरभ गांगुली हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए किस राज्य में गरीब कल्याण रोजगार अभियान शुरू करे किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी बिहार से इसे शुरू किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। अगर हम बिहार की बात करते हैं तो बिहार का जो स्थापना है वो 22 मार्च 1912 को हुआ है। बिहार के मुख्यमंत्री हैं अभी नीतीश कुमार और बिहार के गवर्नर का नाम है फागू चौहान। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस शहर में दिव्यांगजनों के कौशल विकास, पुनर्वास और रोजगार के लिए समस्त क्षेत्रीय केंद्र यानी सीआरसी का उद्घाटन किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि रांची में किया गया है। अगर हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है हमारा, दादा भाई नौरोजी की biography Naoroji pioneer of Indian nationalism release की गई है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी दिनकर पटेल। अगला क्वेश्चन है, मारुति सुजुकी इंडिया ने किस बैंक के साथ मिलकर फ्लेक्सिबल फाइनेंसिंग स्कीम शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी करूर वैश्य बैंक के साथ। अगर हम करूर वैश्य बैंक की बात करते हैं तो इसका गठन 1916 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर भी करूर में है, जो कि कहाँ है? तमिलनाडु में है। क्लियर है? अगर हम बात मारुति सुजुकी की कर लेते हैं तो इसका गठन 1981 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने भारत में कोविड उन्नीस प्रतिक्रिया के लिए 750 मिलियन डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी AIIB। AIIB की अगर हम बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है Asian इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, जिसका गठन 2016 में किया गया है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बीजिंग चाइना में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, H D F C Ergo general insurance company ने pay as you fly insurance launch करने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी ट्रोपोगो के साथ। अगर हम H D F C Ergo general finance company की बात करते हैं तो इसका जो गठन है वो मुंबई में हुआ है और इसका जो टैगलाइन है वो है टेक इट इजी. क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू ई एफ ने 2020 टेक्नोलॉजी पॉयनियर्स की सूची में कितने भारतीय कंपनियों को शामिल किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी दो कंपनियों को शामिल किया है। अब वो दो कंपनियों का नाम क्या है? एक का नाम है जेस्ट मनी और दूसरे का नाम है अस्टेल ऐप्स। क्लियर है? ठीक है, अगर हम बात डब्ल्यू ई एफ की करते हैं तो डब्ल्यू ई एफ का मतलब है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसका गठन 1971 में हुआ है और हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला क्वेश्चन है, बेल्जियम में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, Santosh Jha को नियुक्त किया गया है। बेल्जियम की अगर हम बात करते हैं तो बेल्जियम की कैपिटल है ब्रुसेल्स और यहाँ की करेंसी है यूरो। साथ ही साथ एक और नाम याद रखिएगा, जिन जो नाम है विजय खंडूजा। विजय खंडूजा को अभी हाल ही में जिम्बाब्वे का राजदूत भी नियुक्त किया गया है। किसने ऑनलाइन बाल यौन शोषण से निपटने के लिए प्रोजेक्ट प्रोटेक्ट शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी फेसबुक के द्वारा शुरू किया गया है। फेसबुक जिसका कि गठन 2004 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है कैलिफोर्निया यूएसए में और इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है मार्क जुकरबर्ग। अगला क्वेश्चन है, यूएनसीटीईडी के रिपोर्ट के अनुसार भारत 2019 में एफडीआई प्राप्त करने में किस स्थान पर रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी नौवें स्थान पर रहा है। साथ ही साथ याद रखिएगा कि इस वित्तीय वर्ष में भारत में सबसे ज्यादा जो एफडीआई आया है, मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वो सिंगापुर से आया है। पहले नंबर पे जहां सबसे ज्यादा एफडीआई आया है वो है अमेरिका, दूसरे नंबर पे है कनाडा और तीसरे नंबर पे है जर्मनी। अगर यहीं पे हम बात यूएनसीटीईडी की कर लेते हैं तो इसका मतलब है United Nation Conference on Trade and Development. ठीक है, इसका गठन उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया है और इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला क्वेश्चन है, भारत कितने साल के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी दो साल के लिए बना है। देखिए अभी अगर हम संयुक्त राष्ट्र की बात करते हैं तो इसके मेंबर कंट्री हैं एक सौ तिरानवे, जिसमें के एक सौ चौरासी मत जो था वो भारत के फेवर में था और बाद बाकी जो रिमेनिंग थे वो भारत के फेवर में नहीं थे। अगर हम यूएन की बात करते हैं, मतलब संयुक्त राष्ट्र की बात करते हैं, तो इसका गठन 24 अक्टूबर 1945 को किया गया है और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और इसके अध्यक्ष के तत्कालीन अध्यक्ष जो हैं उनका नाम है एंटोनियो गुटेरस।
क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसे पचहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा का अध्यक्ष चुना गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है बॉल्कन बेजाकीर, जो कि कहाँ से बिलोंग करते हैं। और ये एक चीज और याद रखिएगा बॉल्कन बेनाजीर से रिलेटेड कि ये जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है इसका जो सेशन है वो कब से स्टार्ट होने वाला है? सितंबर 2020 से, मतलब सितंबर 2020 से। अगला क्वेश्चन है, किस शहर में आईसीयू बेड और वेंटिलेटर की जानकारी देने के लिए एयर वेंटी ऐप लॉन्च किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी मुंबई में। और किसके द्वारा किया गया है? एमसीजीएम के द्वारा, मतलब ग्रेटर मुंबई नगर निगम के द्वारा ये शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कुबाट बेट बोरोनोव किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी किर्गिस्तान के बने हैं। और किर्गिस्तान से अगर हम बात करते हैं तो किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक और किर्गिस्तान की करेंसी है किर्गिस्तानी सोम। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कर्नाटक। अगर हम कर्नाटक की बात करते हैं तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं बी एस येदियुरप्पा और यहाँ के गवर्नर का नाम है वजुभाई वाला। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने कोविड उन्नीस महामारी को कवर करने वाली हेल्थ पॉलिसी लॉन्च की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कर्नाटक बैंक के द्वारा किया गया है। कर्नाटक बैंक की अगर हम बात करते हैं तो इसका गठन 1924 में हुआ है, इसका हेडक्वार्टर है मंगलुरु में और इसका जो टैगलाइन है वो है your family bank across India. किस राज्य के राज्यपाल ने डाक विभाग की प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार जीता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है महाराष्ट्र और महाराष्ट्र के अभी राज्यपाल का नाम है भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी। अगर हम बात करते हैं ये प्रतियोगिता के बारे में तो ये प्रतियोगिता गांधी जी के 125वीं जयंती के अवसर पर डाक विभाग के महाराष्ट्र और गोवा सर्कल के द्वारा ढाई आखर नामक से शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कौन सा बैंक अपनी लोन प्रक्रिया को पूरी तरह से डिजिटल बनाएगा? तो इसका सही आंसर है बैंक ऑफ बड़ौदा, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करते हैं तो इसका गठन 1908 में हुआ है, इसका जो हेडक्वार्टर है वो बड़ोदरा में, गुजरात में है और इसका जो टैगलाइन है वो है भारत का अंतर्राष्ट्रीय बैंक, मतलब इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। और अभी जो तत्कालीन इसके एमडी और सीईओ हैं उनका नाम है संजीव चड्ढा। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसने अफोर्डेबल हाउसिंग लोन योजना सरल शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी आईसीआईसीआई होम फाइनेंस के द्वारा ये शुरू किया गया है। आईसीआईसीआई होम फाइनेंस की अगर बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर है कहाँ? मुंबई में। अगर इस योजना सरल की बात हम लोग करते हैं तो इस योजना का लाभ महिलाओं को या निम्न या मध्यम आय वाले ग्राहक जो कि आर्थिक रूप से कमजोर है उनको मिलेगा। मतलब जिनकी भी आयु जिनका जिनकी भी अधिकतम आय छह लाख रुपए प्रति वर्ष से कम है उनको इस योजना का लाभ मिलेगा।
अगला क्वेश्चन है, क्लारा एंड द सन उपन्यास के लेखक कौन है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा, मतलब कजुओ इशगुरो, जो कि कहां से बिलोंग करते हैं? ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने अपने कृषि उत्पादन विभाग का नाम बदला है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी जम्मू कश्मीर के द्वारा यह बदला है। और बदलकर नया नाम क्या कर दिया गया है? तो कृषि उत्पादन विभाग का बदलकर नया जो नाम है वो रख दिया गया है कृषि उत्पादन एवं किसान कल्याण विभाग। ठीक है, साथ ही साथ जम्मू कश्मीर से एक और चीज याद रखिएगा कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का नाम क्या है? गिरीश चंद्र मुर्मू। तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। जेएसडब्ल्यू सीमेंट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी दोनों, मतलब सौरव गांगुली और सुनील छेत्री दोनों को बनाया गया। सौरव गांगुली का संबंध क्रिकेट से है और सुनील छेत्री का संबंध फुटबॉल से है। सौरव गांगुली तत्कालीन में बीसीसीआई के अध्यक्ष भी हैं। अगर हम बात जेएसडब्ल्यू की कर लेते हैं तो जेएसडब्ल्यू सीमेंट जो है वो जिंदल ग्रुप की एक कंपनी है जिसका गठन उन्नीस सौ बेरासी में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी 150 बिलियन डॉलर वाली देश की पहली कंपनी बन गई है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जिसकी गठन 1973 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके सीईओ हैं मुकेश अंबानी। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मतलब इंटरनेशनल डे ऑफ योगा कब मनाया गया? तो इसका सही आंसर होगा 21 जून, यानी ऑप्शन नंबर डी। और इस बार का जो थीम था वो था yoga for health, yoga at home. अगला क्वेश्चन है हमारा, किसे इकोनॉमिक थिंक टैंक यानी एनआईपीएफपी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है उर्जित पटेल, जो कि पहले आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं। अगर हम बात एनआईपीएफपी की करते हैं तो एनआईपीएफपी का मतलब होता है national institute of public finance and policy, मतलब राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान, जिसका गठन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसने R and D portal Satyabhama launch किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Pralhad Joshi. Pralhad Joshi अभी तत्कालीन हमारे केंद्रीय कोयला खान और संसदीय मामलों के मंत्री हैं। अगर हम सत्यभामा की बात करते हैं तो सत्यभामा का मतलब है साइंस एंड टेक्नोलॉजी योजना, साइंस एंड टेक्नोलॉजी योजना for Atmanirbhar Bharat in mining advancement. ठीक है, और इसका उद्देश्य क्या है? इसका, इस योजना का उद्देश्य है खनन और खनिज के क्षेत्र में गुणात्मक और नवीन अनुसंधान और विकास कार्य करने के लिए शोधकर्ताओं और वैज्ञानिकों को प्रोत्साहित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मत्यपुरा रे जमराज किस, जिसने कोविड उन्नीस इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2020 में एक जूरी विशेष पुरस्कार जीता है, यह किस भाषा में बनी हुई एक लघु फिल्म है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी उड़िया में बनी हुई है। यह एक लघु फिल्म है जो उड़ीसा के एक गांव में एक समूह के द्वारा निर्मित की गई है।
अगला क्वेश्चन है कि ministry of housing and urban affairs ने किसके साथ प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सिडबी के साथ। अगला क्वेश्चन है, the room where it happened पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, John Bolton. ठीक है, जॉन बोल्टन की अगर बात करते हैं तो जॉन बोल्टन कौन थे? अमेरिका के पूर्व राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार थे। ठीक है, और इस पुस्तक जो the room where it happened है, इस पुस्तक में उन्होंने ये जिक्र किया है कि जो अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं वो दोबारा चुनाव जीतने के लिए, मतलब दोबारा राष्ट्रपति चुने जाने के लिए चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की मदद ली है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने किस क्षेत्र में एटमा मशीन स्थापित की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मध्य रेलवे जोन में स्थापित किया गया है। अभी तत्कालीन भारतीय रेलवे में 18 जोन है। अगर हम एटीएमए की बात करते हैं मशीन की, तो इसका मतलब है automated ticket checking and managing access. ठीक है, इसको कोरोना कोविड उन्नीस के को ध्यान में रखते हुए इस, इस मशीन को डेवलप्ड किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने कोविड केयर होम शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि जिन लोगों को खांसी या सर्दी बुखार है उनको कोविड केयर होम में रखा जाएगा। उड़ीसा के तत्कालीन मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक और यहाँ के गवर्नर का नाम है गणेशी लाल। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, बीएमडब्ल्यू ग्रुप इंडिया के कौन अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी विक्रम परवा। अगर हम बीएमडब्ल्यू की बात करें तो बीएमडब्ल्यू का फुल फॉर्म है ब्रिटिश मोटर्स वर्क। ये जर्मनी की एक कार निर्माता कंपनी है जिसका गठन 1916 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? म्यूनिक, जर्मनी में है। आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। जो क्वेश्चन है हमारा, किस भारतीय अर्थशास्त्री ने जर्मनी का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार 2020 जीता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Amartya Sen ने। अगर हम बात जर्मनी की कर लेते हैं तो जर्मनी से याद रखिएगा कि यहाँ की राजधानी है बर्लिन और इसकी करेंसी है यूरो। ये जो क्वेश्चन है कि किस भारतीय अर्थशास्त्री ने जर्मनी का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार 2020 जीता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और किसी न किसी एग्जाम में जरूर आएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व संगीत दिवस यानी वर्ल्ड म्यूजिक डे कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 21 जून को मनाया जाता है। और इसका जो थीम है वो था इस बार का music at the intersections, music at the intersection इस बार का थीम था। तो आजकल डेट से ज़्यादा थीम पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो थीम को अच्छे से याद रखिएगा।
अब बात कर लेते हैं जून में कुछ इंपॉर्टेंट दिवस जो कि याद रखने हैं। दो जून को है तेलंगाना राज्य का स्थापना दिवस, तीन जून को मनाया जाता है विश्व साइकिल दिवस, चार जून को मनाया जाता है दुनिया भर में हिंसा का शिकार हुए मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस और इस बार का थीम था जैव विविधता, छह जून को मनाया जाता है रूसी भाषा दिवस, सात जून को मनाया जाता है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, आठ जून को विश्व महासागर महासागरीय दिवस, नौ जून को विश्व पर्यटन दिवस। इस बार का जो इसका थीम था वो था एक्रीडिएशन इंप्रूविंग फ़ूड सेफ्टी। फिर अगर हम 12 जून की बात कर लेते हैं तो 12 जून को है बाल मजदूरी के खिलाफ विश्व दिवस। इस बार का थीम था कोविड उन्नीस protect children from child labour now more than ever. तेरह जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस। इस बार का थीम था मेड टू साइन। चौदह जून को मनाया जाता है विश्व रक्तदान दिवस। पंद्रह जून को मनाया जाता है विश्व बुज़ुर्ग दुर्व्यवहार रोकथाम जागरूकता दिवस। आगे देखते हैं, सोलह जून को मनाया जाता है पारिवारिक प्रेषण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। इस बार का थीम था building resilience in times of crisis. सत्रह जून को मनाया जाता है world day to combat desertification and drought दिवस। इसका थीम था food feed fibre the links between consumption and land. बीस जून को मनाया जाता है विश्व शरणार्थी दिवस। इक्कीस जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। इस बार का थीम है yoga for health, yoga at home. तेईस जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस और उनतीस जून को मनाया जाता है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। तो ये जून से जितने भी इंपॉर्टेंट दिवस है जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं वो मैं एक जगह कर दिया हूँ ताकि आपको याद करने में आसानी होगी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश भारत को अम्फान चक्रवात से लड़ने के लिए 200 मिलियन यूरो देगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, France. France की राजधानी है पेरिस और यहाँ की करेंसी है यूरो। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस कंपनी ने ऑफलाइन ई केवाईसी योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number B, Tata AIA life insurance. ठीक है, जिसका गठन 2000 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने टीएस वेदर नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी तेलंगाना के द्वारा शुरू किया गया है। और ये शुरू क्यों किया गया है? किसानों के लिए ये लॉन्च किया गया है ताकि किसानों को मौसम से संबंधित जानकारी मिल सके। अगर हम तेलंगाना के सीएम की बात करते हैं तो उनका नाम है के चंद्रशेखर राव। तेलंगाना का स्थापना था दो जून 2014 को। तेलंगाना से याद रखिएगा, यहाँ हुसैन सागर और नागार्जुन सागर झील है। किस राज्य सरकार ने महास्वयं पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महाराष्ट्र। और ये पोर्टल है क्या? जो राज्य में रोजगार की तलाश कर रहे बेरोजगार लोग हैं उनकी मदद करने के लिए ये पोर्टल लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी 21 जून को। और इस बार का जो थीम था वो है हाइड्रोग्राफी enabling autonomous technology. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य सरकार ने प्रवासी श्रमिकों को चावल देने की योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, option number B, यानी कि मिजोरम के द्वारा ये शुरू की गई है। मिजोरम का जो राजधानी है वो है आइजॉल। यहाँ के सीएम का नाम है जोरमथांगा और गवर्नर का नाम है श्रीधरन पिल्लई। ठीक है, चलिए आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में सारे वैसे क्वेश्चंस का कलेक्शन किया गया था जो कि आपके आने वाले सारे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो वीकली फॉर्म में आपको वीडियो प्रोवाइड करवाया जा रहा है ये आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। और मैं आप लोगों को ये एश्योरेंस देता हूँ कि अगर आप ये चार वीडियो देख लेते हैं तो आप ये अपने एग्जाम में खुद को कंफर्टेबल फील करेंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो हमारा कैसा लगा।